बिजली गिराने हूँ मैं आई। ये गाना कितना बड़ा सुपरहिट है, ये तो खैर हम सभी जानते हैं। और ये गाना सुनने के बाद एक ही इंसान के बारे में हम सब सोचने लगते हैं, और वो है श्रीदेवी, जो कि एक बहुत बड़ी हस्ती थी और हंसते ही हंसते ये दुनिया छोड़कर चली गई। तो वहीं आपको बता दें कि खबरें आ रही हैं कि उनकी बेटी जाह्नवी कपूर अपने शादी को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है और वो क्या-क्या चाहती हैं कि उनके शादी में क्या प्रिपरेशंस हो। तो आइए खबर पर नज़र डालें। बॉलीवुड की जानी पहचानी एक्ट्रेस तथा दिवंगत श्रीदेवी की बेटी जाह्नवी कपूर अपनी शादी को लेकर जो राज खोला है वह सभी के दिल को छू लेने वाला है। असल में यह कलाकार जितनी अच्छी एक्ट्रेस है और एक्टिंग में उन्होंने नाम कमाया है, वो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव भी रहती है। इतना ही नहीं, वे अपने पर्सनल लाइफ को लेकर काफ़ी ज़्यादा संजीदा है। तो वहीं आपको बता दें कि एक इंटरव्यू के दौरान जब जाह्नवी से उनकी शादी को लेकर पूछा गया तो उन्होंने बेहद इंटरेस्टिंग जवाब दिया। फिल्म रूही के प्रमोशन के दौरान जाह्नवी कपूर से पूछा गया था कि वह किस तरीके से शादी करना चाहेगी और उनकी शादी में क्या-क्या स्पेशल होगा। तो वहीं आपको बता दें कि जाह्नवी ने इस पर जवाब देते हुए कहा कि वह अपनी शादी बहुत सिंपल करना चाहती हैं, जिसमें ज़्यादा तामझाम ना हो, शादी महज दो दिन में हो जाए। जाह्नवी कपूर किसी बड़े होटल या मैरिज गार्डन में नहीं, बल्कि उनका कहना है कि मैं तिरुपति में शादी करना चाहती हूँ। उनका कहना है कि जिससे भी मैं प्यार करूँ उससे तिरुपति में शादी करूँ। पहनावे को लेकर जब बात हुई तो मासूम एक्ट्रेस बेहद संजीदा दिखी और उनका कहना था कि शादी में मैं चाहती हूँ कि मैं कांजीवरम साड़ी पहनूं और बालों में मोगरे का फूल लगाऊं। उन्होंने यह भी कहा कि मेरे होने वाले पति लुंगी पहने और हम केले के पत्ते पर खाना खाएं। तो वहीं आपको बता दें कि जाह्नवी ने कहा कि मेरी शादी में सिर्फ करीबी रिश्तेदार ही शामिल होंगे। जब जाह्नवी से पूछा गया कि उन्हें कैसा पति चाहिए तो इस सवाल पर उन्होंने कहा, मेरे पति समझदार होने चाहिए, लेकिन अभी तक ऐसे किसी इंसान से मुलाकात नहीं हुई है मेरी। तो ये है जाह्नवी कपूर के शादी को लेकर उनकी प्लानिंग। आगे की जानकारी के लिए और लेटेस्ट न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Xclusive tadka.